अरे दो फटकारा, अरे बुलाओ मोरियो।
देश में loksabha चुनाव का पर्व जोर शोर से मनाया जा रहा है और अब कुछ ही समय बचा है जब इन loksabha चुनाव के बचे हुए चरण खत्म होने के साथ ही परिणाम सामने आएगा। लेकिन इस समय पूरे देश की नजरें राजस्थान पर क्यों हैं? अगर राजनीति की बात की जाए तो राजस्थान को एक बड़े स्टेट के रूप में देखा जाता है, क्योंकि यहाँ से कई दिग्गजों ने केंद्र में अपनी पहचान बनाई है, अपनी छाप छोड़ी है। तो वहीं congress हो या BJP, यहाँ के दिग्गज नेताओं पर आलाकमान ने हमेशा भरोसा जताया है। पिछले दस सालों में BJP राजस्थान से लगातार क्लीन स्वीप करती आई है, यानी कि 25 में से 25 सीटें BJP की झोली में गिरी हैं। लेकिन इस बार लगता है कि राजस्थान में मोरिया बोलेगा। जी हाँ, ये वही शब्द है जो पीसीसी चीफ govindsinghdotasara के मुंह से हर जनसभा, हर रैली में सुनने को मिला है।
अरे अब जाग्या जगह ही ठीक है बेटी का बापा। अरे दो फटकारा, अरे बुलाओ मोरियो।
उनके दो जो शब्द हैं बड़े वायरल हुए हैं, एक तो मोरिया बोलेगा और एक BJP की चिमनी चास देनी है। तो क्या राजस्थान की कुछ सीटों पर इस बार सच में मोरिया बोलेगा? क्या समीकरण कुछ ऐसे बन रहे हैं कि कुछ सीटें BJP की झोली से छिटक कर congress के पाले में जा सकती हैं? तो आइए कुछ सीटों पर बात करते हैं जहां सच में मोरिया बोलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जैसे जैसे वक्त बीत रहा है, चाहे राजस्थान में दो चरणों का मतदान हो चुका है, लेकिन वक्त बीतने के साथ ही राजनीतिक पंडितों के सुर भी बदल रहे हैं, तो सट्टा बाजार का भाव भी ऊपर नीचे हो रहा है। सबसे जो पहली सीट आती है वो आती है चूरू की सीट। राहुल कस्वां BJP से बागी होकर congress का दामन थामते हैं और congress के सिंबल पर चूरू से चुनाव लड़ते हैं, तो BJP देवेंद्र झांझड़िया जो पैरा ओलंपियन हैं उन पर भरोसा जताती है और उनको टिकट देती है। ऐसे में दोनों की ही टक्कर काफी रोमांचक है, क्योंकि देवेंद्र झांझड़िया को modi के चेहरे के रूप में देखा जा रहा है, तो राहुल कस्वां सिंपैथी के वोट लेकर एक बार फिर से जीत हासिल करना चाहते हैं। दूसरी सीट आती है झुंझुनू की। BJP ने शुभकरण चौधरी पर यहां पर भरोसा जताया है और उनके सामने बृजेंद्र ओला मौजूद है। ओला परिवार का वर्चस्व झुंझुनू में पिछले पांच दशक से देखने को मिल रहा है और कहा यह जाता है कि उनकी साफ छवि और उनके परिवार का जो काम है वो जनता के सर चढ़ के बोलता है। ऐसे में शुभकरण चौधरी की राहें भी आसान नहीं होंगी।
तीसरी जो सीट आती है वह नागौर की सीट आती है। 2019 और 2024 की अगर बात की जाए तो प्रत्याशी तो वही हैं, बस अलग-अलग पार्टियों से हैं। 2019 में ज्योति मिर्धा ने congress के सिंबल पर सांसद का चुनाव लड़ा था और उनके सामने आरएलपी के हनुमान बेनीवाल मौजूद थे। उनको भाजपा ने अपना समर्थन दिया था। भाजपा ने वहां से अपना प्रत्याशी है 2019 में नहीं उतारा था। गठबंधन के तहत हनुमान बेनीवाल ने वहां से जीत हासिल की थी और ज्योति मिर्धा को हार मिली थी। और अब 2024 में इसका उलट है, ज्योति मिर्धा BJP में शामिल होकर नागौर की सीट की जो टिकट है वो लेने में कामयाब हुई, तो वहीं हनुमान बेनीवाल ने congress से गठबंधन किया और अब वह congress के गठबंधन के तहत आरएलपी के प्रत्याशी के रूप में नागौर से चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये तीन सीटें हैं जहां पर थोड़ी सी टक्कर बनी हुई है। अब आ जाते हैं सबसे रोमांचक सीट पर, और वो सीट है बाड़मेर की सीट। बाड़मेर का जिक्र आते ही लोगों के दिमाग में त्रिकोणीय मुकाबला, BJP के कैलाश चौधरी, congress के अगर बात की जाए तो उमेदा राम बेनीवाल और निर्दलीय के रूप में एक तरह से कहें BJP के ही डमी कैंडिडेट रविंद्र सिंह भाटी मैदान में मौजूद हैं। रविंद्र सिंह भाटी का युवाओं में क्रेज है, लेकिन क्या वो इस त्रिकोणीय मुकाबले में बाजी मार पाएंगे? कैलाश चौधरी को क्या केंद्रीय मंत्री होने का फायदा मिलेगा, या उमेदा राम जो आरएलपी छोड़कर congress में शामिल हुए हैं और congress के परंपरागत और आरएलपी के परंपरागत वोट बैंक के सहारे क्या वो जीत हासिल करते हैं? ये बड़ा रोचक विषय होगा। इसके बाद आ जाता है सीकर। सीकर का जब भी, भी नाम आता है तो एक कॉमरेड एरिया नजर आता है। congress ने इस बार कॉमरेड अमरा राम पर भरोसा जताया और माकपा से गठबंधन करते हुए congress का प्रत्याशी सीकर से नहीं उतारने का फैसला लिया। ऐसे में सीकर में सुमेधानंद सरस्वती के सामने अमरा राम चुनौती ठोकते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं एक और सीट दौसा की सीट। देखिए, दौसा का नाम आते ही लोगों के जहन में एक बात घूमती है कि यदि BJP दौसा से हारती है तो कैबिनेट का एक मंत्री कम हो जाएगा, क्योंकि लंबे समय से किरोड़ी लाल मीणा एक ही शब्द कह रहे हैं कि अगर दौसा हारे तो वह मंत्री पद त्याग देंगे। तो ऐसे में इस बार कन्हैया लाल मीणा की चुनौतियां कम नहीं है, मुरारी लाल मीणा उनको कड़ी टक्कर दे रहे हैं। ऐसे में देखना होगा कि इस सीट पर क्या मंत्री पद बचता है या फिर BJP यहां से modi चेहरे पर जीत पाती है। तो ये वो कुछ सीटें थी जहां टक्कर देखने को मिल सकती है, या फिर पीसीसी चीफ govindsinghdotasara के शब्दों में कहें तो यहां पर मोरिया बोल सकता है।
अरे दो फटकारा, अरे बुलाओ मोरियो।